हेलो फ्रेंड्स, Anjana's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ वेजिटेबल ब्रेड रोल। शाम का नाश्ता हो या घर पर कोई पार्टी हो तो झटपट आपको कोई स्टार्टर बनानी है तो आप ये सिंपल वेजिटेबल ब्रेड रोल की recipe ज़रूर बनाएं। 10 मिनट में बनने वाली recipe है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। वेजिटेबल ब्रेड रोल बनाने के लिए मैंने 5 उबला हुआ आलू ले लिए हैं, एक शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ ले लिए हैं, एक चुकंदर ग्रेटर से ग्रेट करके ले लिए हैं, एक गाजर को भी ग्रेट करके ले लिए हैं। आलू को मैश कर ले या ग्रेटर से ग्रेट कर ले। अब इसमें डालेंगे वेजिटेबल चुकंदर 2 चम्मच डाल देंगे। इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। 2 चम्मच शिमला मिर्च डाल देंगे, गाजर 1 चम्मच डाल देंगे। अब डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच चाट मसाला और इन सभी को अच्छे से मिला देंगे। और ये देखिए हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है। स्टफिंग बहुत सिंपल बनाए हैं और टेस्ट में कोई कमी नहीं है। अब चलते हैं रोल बनाने के प्रोसेस में। इसके लिए 5 ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं। ब्रेड के किनारे काट कर निकाल लेंगे। इससे क्या होता है, जब हम ब्रेड रोल बनाते हैं तो अच्छे से बन जाता है। ब्रेड के किनारे वाला प्रोसेस को फेंके नहीं, या आप पोहा बना लें या मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लें। कढ़ाई में सूखा 2 से 3 मिनट भून लें। ये ब्रेड क्रम्स हो जाएंगे। आप इसे स्टोर करके किसी भी पकौड़े वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रेड को स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। ब्रेड को पानी में दोनों तरफ भिगाना है और हथेली से हल्का सा दबाना है। इससे क्या होगा, इसका पानी निकल जाएगा। अब इसका सेंटर में स्टफिंग रखेंगे, चारों तरफ से लॉक कर देंगे और हल्के हाथों से घुमाते हुए रोल के शेप देंगे। ये हमारा ब्रेड रोल बनकर तैयार हो गया है। इसको फ्राई करने के लिए तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए रख दिए थे। मैंने एक एक करके रोल को तेल में डाल दिए हैं। फ्लेम मीडियम रखेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ब्रेड रोल गोल्डन हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह सारे ब्रेड रोल को फ्राई कर लेंगे। तो अब चलते हैं सर्व करने के लिए।
सर्व करने के समय टोमेटो केचप या हरे चटनी के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है। ये बहुत ही आसान ब्रेड रोल बनकर तैयार हो जाता है। आपको इसे बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बनाइए, खाइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि वेजिटेबल ब्रेड रोल की recipe कैसी लगी, ताकि अगले आने वाली recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। एक लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें friends. Thank you friends, thanks for watching.